नमस्कार आज आपका अनपूर्णा चैनल में फिर से स्वागत है आज मैं आपको आलो की टिकी बनाने की रेस्पी बताऊँगी देखिए हमें उसके लिए क्या चाहिए ये मैंने रात को 200 ग्राम ये मटर लिए थी वाइट वाली इसको मैंने बिगा दिया था ये मैंने 1 kg आल ये धन्या पाउडर ये मिर्ची पाउडर ये जीरा ये चना मसाला ये मैंने अद्रक छोटी-छोटी कट कर रखी थी हरी मिर्ची हो गई ये हीम हो गई और आलू की टिकी में डालने के लिए मुझे ब्रेंट की जगत पड़ेगी तो मैं ब्रेंडी डालती हूं वैसे लोग जदरा दोगी और इसको एक सीटी आने के बाद मैं इसको पंदरा मिनद तक सिम्-गयस पे पकाऊँगी ये देखिए कि मैंने ग्यास पे मतर बॉयल होने रख दिये, दोंगी और इसको बॉयल होने रख दोंगी, एक सीटी आ जाएगी तो स्विलो बर फिर में 50 कि बनाने के लिए यह एक किलो आलो जो बॉइल कर रखे थे उनको हम इस तरीके से इसमें मौल में इस तरीके से सारी आलो को हम त्यार कर लेंगे आप चुप सोन आली लीजीगा बहुत अच्छे होते हैं उनसे बहुत टेस्टी टिक्की बनती है कि मैंने टीक्की के लिए एक क्ढुश कर लिया है अब बशे Pak decir को कोई भी कपड़ा है या हेंकी ले सकते हैां उसको पानी में आप इस तरीके से डिप करियेगा, और इसमें डालने के लिए je ब्रैदा अब इस तरीके से डालीजیएगा, आर- aunोлов मत डालीएगा, और आपको पसंद से डालेंगे गा essa काम चलाते हैं कि इस तरीके से टिप करके और इसको बैड को ऐसे नब को पानिया आप बिल्कुल इसका निकल जाएurous तरीके से यह व्यानमने आदा पैकेट बैड ली थी एक किलु आलो में आदा पैकेट बैड इस तरीके से आप कि डाली घाक कि पानियíd तरहे आपकने आपकिन के टोलें को यसमें ये मैंने नमक रखाका था इसमें 1 जिए मंच आप नमक हमें डालीजेगा और इसको अच्छे से इस तरीके से कैसे मैस करिएगा डंग से खूब अच्छे से ये बनाने के लिए ब्रेड और आलो अच्छे से मैस हो चुका अब इसमें थोड़ा साम इस तरीके से मस्टर्ड ओयल डालेंगे और फिर इंगी छोटी-छोटी बॉला हमने इस इस तरीके से आप बनाईएगा ज्यादा मोटी मत बनाईएगा आप मोटी बनाएंगे तो फिर अंदर से वह अच्छी नहीं लगेगी कि कच्छी सी लगेगी ये देखिए ये मैं टिक्की जो बना रही हूं इनको हमें हाफ फ्राइ करना है फिर जब ये दस मिनट बाद ये जब ठंडी हो जाएंगी तब मैं इनको टी फ्राइ करोंगी इस तरीके से इनको ये हमारी गुलावी गुलावी हो गई है इस तरीके से आप बना लेगे एगा तो इस तरीके से आम इनको निकाल कर रख लेंगे और जो बाकी हमारी बची हुई है फिर उसमें हम इनको डालेंगे ये देखिए अब ये मेरी मतर ये बॉयल हो चुकी है अब मैं इसको फ्राइ करूंगी ये देखिए अब इसमें अब इसमें सब डाल दी है अब मैं इसमें तूटी स्पूर में ये धन्या पाउडर डालोंगी ये देखिए और इसमें अब टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर डालोंगी ये में इसमें वन टी स्पून ये हल्दी डालोंगी और ये ये इस मियने चना मसाला ले रखा आप जो भी इस्तिमाल करते हों आप उसको ले सकते हैं और इसको मैं इस तरीके से ये सब मिक्स कर दूँगी देखिएगा इ जो मैंने कट करके रख़ी हुई थी हरी मिर्ची उसको भी मैं चारीस में मिला दूँगी है। इस तरह से आप मिलेंगा ये मैंने इसमे सारा मसाला डाल दिया है। इसको अच्छे से में mix कर दूगी और अब इसको फुल पे पकाऊंगे फिर में पर इनको पलटिएगा नहीं चल्दी इनको पहले दो मिनट अच्छे से पकने दीजेगा फिर पलटिएगा अगर आप इनको टच करेंगे तो यह फट जाएंगे और आपकी तिक्की अच्छे से नहीं सिखेगी करारी नहीं अब मैं अपनी फुल गैस करके फिर यह जो मेरे टिक्की हैं इसमें डाले हुई थी इनको इस तरीके से पढ़नोंगी देखिए वह आप कितनी बढ़िया सिख गई है यह देखिए फुल पे करिए और आप इस तरीके से फलटिए यह सारी जो में नहीं बनाई हुए देखिए देखिए टिक्की हमारी यह बनकर तयार हो चुके हैं कितनी बढ़ियां करारी सिखी हुई है इस तरीके से आप भी बनाईएगा यह देखिए बढ़ियां अच्छे से तयार हो गई है अब मैं इसमें यह जो मैंने मटर रेडी करी हुई थी उसको मैं इस तरीके से यह देखिए यह डाल दूँगी देखिए और यह मैंने चटनी बना रखिए थी खट्टी मीठी यह मैं आप लोग बनाते होंगे फिर भी मैं आपको बता दूँगी यह यह देखिए मैंने यह मीठी चटनी इमली की बना रखिए थी तो इसको मैं अब इस तरीके से आप जैसे पसंद करते हो वैसे डालेगा मीठी ज जादा पसंद करते हो तो तो जादे डालिएगा तो कम डालिएगा यह मेनय की इंबने एकष बना रखी थी और यह मैंने धनिया की घरी चट्नी बना रखी थी इसको भी में 2 डी स्पून इस तरीके से डाल दूँगी और यह मैंने दही फैटके रखा हुआ था उसको भी में इस तरीके से यह डाल दूँगे यह देखेगा यह मेरी टिकी रेडी हो चुकी है अब हम इसको आप कोई भी नंगीर ले सकते हैं इस तरीके से इसको प्राइश करेंगे देखिए हमारी रेडी हो चुकी है टिकी टेस्टी आप लोग भी बनाईएगा इस तरीके से अगर कोई कमी रह गई हो तो हमें बताईएगा अगर आपको पसलना है तो हमारे चैनल को लाइक करिए सब्सक्रापरी बाबाई